हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। लाइक सपोर्ट एंड शेयर करते रहिए। और जानने वाले लोग जिनको astrology जानने में अच्छा लगता है, जानना चाहते हैं, वो अपना कमेंट करके चीज़ों को जान सकते हैं, ठीक है। और अपनी डिटेल कमेंट करेंगे तो उनमें से हम कोई एक पिक करके और चार्ट भी बनाएंगे और उसे एक्सप्लेन भी करेंगे। जैसे इन्होंने ये अपना डिटेल लिखा था कमेंट में, बट एक जो मेजर प्रॉब्लम है कि आप लोग अपना नाम तो लिखो कम से कम। क्या क्या समझे हम, ये लड़का है लड़की है, क्या समझे, कैसे जानेंगे? ये नाम कुछ लिख ही नहीं रहे हैं आप, है ना। ऐसे में तो हमें ये नहीं बनाना चाहिए था, किसी और का बनाना चाहिए था, बट अभी हम कर ले रहे हैं आपका, ठीक है। बट आप नाम लिखो, जैसे ठीक है ये प्रॉब्लम लिखा आपने, बहुत अच्छा किया, प्रॉब्लम लिखना चाहिए, बट नाम भी लिखिए, जेंडर लिखिए, पता चलना चाहिए ना किसका बन रहा, क्या बताएंगे हम ऐसे, ठीक है। तो आपका हम निकाल के जनरेट करके और अब इसे आगे एक्सप्लेन करना है, ठीक है। हम मेल मान रहे हैं अभी आपको, ठीक है। देखिए आप बोल रहे थे प्रॉब्लम पेट की, ये जगह है आपका पेट के प्रॉब्लम के लिए, ठीक है। अब चार नंबर चंद्रमा है, ठीक है, ये आपका दिखा रहा चंद्रमा, यानी आपको पेट में इन्फेक्शन फैलना, ठीक है। गुरु जो होते हैं कारक होते हैं, चंद्रमा कारक होते हैं। देखिए आपका चंद्रमा बहुत बेहतरीन है, गुड, वेरी गुड, चंद्रमा जो है बहुत अच्छा है। ये दो जगह से आपके प्रॉब्लम पता किए जाते हैं, ठीक है, किसकी दृष्टि है किसकी दृष्टि नहीं है, ठीक है। तो अभी ये जो चीज़ें दिखा रहा सात नंबर, और इस पे दृष्टि किसकी दिखा रही, दस, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, दसवां यहाँ आ रहा है, ठीक है। राहु का सातवां, आठवां, नौवां यहाँ आ रहा है। आप कह रहे थे आपका जॉब भी चला गया है, है ना। एक बार हम आपको डिटेल फिर से चेक कर लेते हैं। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे आपने लिखा है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे, है ना। टाइम नौ पैंतीस पी एम रात में, यानी कि, है ना। तो आपका इसमें भी चेक कर लेते हैं लिखा गया है कि नहीं, नौ पैंतीस पी एम, ठीक है, ये भी ठीक है। ये आपका चार्ट हो गया। चलिए देखिए इसमें आपके पेट पे, पेट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो हम पॉइंट आउट करेंगे, सारी चीज़ें देखेंगे धीमे धीमे कि क्यों हो रहा है, ठीक है।
गुरु लग्न का चार्ट है ये, और गुरु आके बैठे हुए हैं आपके इष्ट देव वाले घर में, ज्ञान वाले घर में। ये बहुत अच्छी बात होती है, ठीक है। अब गुरु की एक नौवीं राशि यहाँ है, बारहवीं राशि यहाँ है, गुरु खुद यहाँ है। गुरु का आप अपना स्टोन भी पहन सकते हो, ये अच्छा प्रभाव भी देंगे। मंगल भी अच्छे हैं आपके लिए, लेकिन मंगल जो है ना, जिस जगह पे अभी बैठे हुए हैं यहाँ से मृत्यु भी आ जाती है लोगों को, ठीक है। तो इसलिए इनका स्टोन आप नहीं पहनेंगे, ठीक है। बाकी आप गुरु का पहन सकते हैं, गुरु अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं आपको, ठीक है। पहले घर की बात करते हैं तो ये गुरु की है, और इस पे देख कौन रहा है चेक कर लीजिए, गुरु खुद देख रहे हैं, ठीक है। केतु देख रहे हैं। देखिए एक चीज़ और, जब भी गुरु केतु साथ में होते हैं और प्लस ज्ञान में है, तो आपको तो नॉलेज में नेचुरल अट्रैक्शन रहेगा आपका, बहुत नेचुरल अट्रैक्शन रहेगा। जहाँ ज्ञान की बातें होंगी वहाँ बैठ जाएंगे आप, ठीक। ज्ञान बहुत पसंद आता है इन लोगों को। गुरु और केतु साथ में हो गए ना, ये बहुत अच्छी बात होती है, ठीक है। आपके navmash को देखें अगर तो चंद्रमा की पोजीशन यहाँ आ गई है, ये भी बहुत गजकेसरी है, ये भी बहुत अच्छा माना जाता है, ठीक है। उसके अलावा अब मंगल आपके लगने इस लगन में आ गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लगन है बारह नंबर, यहाँ पे लगन है नौ नंबर, है ना। navmash में बदल जाता है, navmash नक्षत्रों पे बना होता है, ठीक है। अब इस हिसाब से इसको चेक करिए और देखिए, समझिए। देखिए क्या हुआ इस केस में, जब हम लोग चेक करते हैं तो इनको राशि तुल्य बना लेते हैं, ठीक है। बारह नंबर पे लेके आ गए हम। बारह नंबर लेने के बाद हम चेक करते हैं कि आपको किसकी किसकी दिक्कत हो रही है। गुरु रिप्रेजेंट करते हैं पेट, लीवर, ठीक है, और चंद्रमा रिप्रेजेंट करते हैं आपको इन्फेक्शन, ठीक है। तो ये तो रीज़न आपका दिख रहा है कि इन, और ये कब होगा, जब इनका अंतर्दशा आया होगा, इन दोनों में से किसी की अंतर्दशा आएगी तो आपको ये प्रॉब्लम जो पेट वाली आप कह रहे हो ये क्लियरली दिख जाएगी। चार नंबर ही के स्वामी है ना, ये यहाँ बैठे हुए हैं, ठीक है। तो ये तो आपको दिख रहा होगा पेट का रीज़न क्या है, ठीक है। और आप हर बार जब जब इन लोगों का आपका अंतर्दशा है ना, तो आपको सचेत रहना है, ये कुछ ना कुछ करते हैं लोग, ठीक है।
देखिए अब यहाँ पे क्लियरली समझ में आ रहा होगा, ठीक है। हमने हर वीडियोस में navmash देखने का तरीका बताया, आप लोग देखिए और सीखिए चीज़ों को, ठीक है। किसी चीज़ का फल कैसे कब आएगा, हम कह रहे हैं कि मान लो कि शनि यहाँ पे आपको कार्यभाव में देना चाह रहे कुछ, ठीक है। अब यहाँ से हम navmash में जाएंगे, ठीक है। शनि कहाँ चले गए हैं बताइए, भाग्य भाव में। क्या मतलब हो गया इसका? एक चीज़ और चेक कर लीजिए, शनि की राशियाँ ग्यारह, दस और ग्यारह, ठीक है। शनि की राशि हो गई दस ग्यारह, एक आय का है, एक बाहर जाने के हैं, ठीक है, आय के हैं, बाहर जाने के हैं। अब ये इस चीज़ में क्या पता चल जाता है, ये धन की जगह है, ये धन वाली जगह हो गई, ये आय की जगह हो गई, ये डेली व्यय की जगह हुई। जब किसी चीज़ को हम लोग कंफर्म करना होता है navmash में डिटेल में जाते हैं हम लोग उसके, ठीक है। जैसे मान लो चार नंबर लिखा है यहाँ पे, ये चंद्रमा की राशि है, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, आपको इष्ट देव कौन हो गया चंद्रमा के हिसाब से? शंकर जी, ठीक है, इष्ट देव हो गए। अब हम कह रहे हैं इसके, इसके कार्यकाल में, इसके महादशा में, अंतर्दशा में आपको इसका फल मिलेगा, ठीक है, फल मिलेगा चंद्रमा में, प्लस गुरु, सूर्य, शुक्र, केतु। केतु हो जाना भी थोड़ा ठीक नहीं है, बट it's okay, इनका ओवरऑल कंडीशन देख के अच्छा है। ये सारे प्लेनेट जब भी आपके में आएंगे इस घर को एक्टिव कर देंगे, ठीक है। अब इसके अलावा हम कब चेक, क्या चेक करते हैं, चलित, चलित में आ रहे हैं तो देखिए यहाँ पे अभी भी हैं आपके गुरु, केतु, सूर्य और शुक्र, ठीक है। तो जब जब इनकी दशा आएगी यह जगह एक्टिव हो जाएगी, ठीक है। नौ और बारह ये गुरु की राशि है, बारह आपका खुद को रिप्रेजेंट करता है, मालूम ही होगा आपको, क्योंकि ये लगन है। आपसे होने वाली हर एक चीज़ को जोड़ लीजिए यहाँ से, ठीक है। उस पर गुरु का क्लियरली इफेक्ट दिखेगा आपका, ठीक है। अब सूर्य पे आ जाइए, सूर्य वाला घर ये है, सूर्य बीमारी है, तो सूर्य के टाइम में जब जब होगा तो समझ रहे हैं बात को आप, तो सूर्य का फल यहाँ पे आपको क्लियरली दिख जाएगा, इससे रिलेटेड, पेट से रिलेटेड, ठीक है। फिर ऐसी चीज़ को समझिए। और कौन है, शुक्र है। शुक्र कौन सी जगह है? कष्ट, बहुत घनघोर कष्ट। तो यहाँ जब आएंगे तो उससे रिलेटेड चीज़ें यहाँ से उठाइए, पेट पे ही या पढ़ाई पे ही और बच्चों पे ही, इन्हीं सारे जगहों पे अब घनघोर कष्ट को लेके आएंगे, ठीक है।
ऐसे ही आप मान लो कि यहाँ पे गुरु हो गया, सूर्य हो गया, शुक्र हो गया, ठीक है। चंद्रमा कहाँ चले गए आपके? चंद्रमा यहाँ है। अब ये आप चीज़ों को समझिए, चंद्रमा यहाँ है, ये घर क्या हो गया आपके पुरुषार्थ का होता है। तो खैर चंद्रमा यहाँ पे अच्छे ही नहीं होते हैं, ठीक है। चंद्रमा के टाइम में आप अपने आप को कमज़ोर फील करोगे, ठीक है। लेकिन इसके साथ में एक चीज़ और होगा, संघर्ष भी करेंगे आप, भले ही आप कमज़ोर फील कर रहे हैं, जवाब नहीं दे रहे हैं, आप नेचुरली कहा जाए अगर तो नेचुरली बहुत वीर नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ चंद्रमा है, ठीक है। इस जगह पे किसी एक दुष्ट खतरनाक ग्रह का होना जरूरी है, जैसे राहु की दृष्टि है, पांचवी दृष्टि है यहाँ पे, ये ठीक है, ठीक है। तो राहु ने बैलेंस कर लिया चंद्रमा को नीचे करके, नहीं तो ये काफ़ी आपको परेशान करता है यहाँ पे। अब चंद्रमा यहाँ से खड़े होकर भाग्य भाव को देख रहे हैं, जो इनकी नीच की राशि है, लेकिन ये भाग्य भाव को देख रहे हैं, तो आपको स्ट्रगल दिखेगा, लाइफ में स्ट्रगल दिखेगा आपको क्लियरली, ठीक है। चंद्रमा उच के हैं, ये अच्छी बात है। पेट वेट वाली सारी प्रॉब्लम समझ में आ रही है। astrology समझने की कोशिश करें, कोई देखता ही रहेगा आपका तो आप हर वक्त दिखाते ही रहोगे, ठीक है। सीखने की कोशिश करें। मेरे चैनल बनाने का मतलब ही यही है, बहुत बिजी शेड्यूल में से हम आप लोग के लिए टाइम निकाल के ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि बहुत लोग मेरे फेसबुक पेज पे भी कहते हैं कि लोग झूठे बहुत हैं, एस्ट्रोलॉजर्स बस पैसे ऐंठते हैं। एक्चुअली हम फॉरेनर्स के पहले देखा करते थे बस, फिर ये चैनल इसीलिए स्टार्ट किया कि आप लोग का, लोकल लोगों का, इंडिया के लोगों का, सबका देख सकें, ठीक है। क्योंकि उन लोगों ने बहुत कंप्लेन किया कि वैदिक astrology में, अपनी साइड के astrology में लोग झूठ बहुत बोलते हैं, दूसरा कि बस पैसा लेते हैं। तो हमने कुछ लोगों की स्टोरीज़ भी सुने, तो ये लोग बहुत बड़ी बेवकूफ़ी ये करते हैं कि बिना जाने के सामने वाला एस्ट्रोलॉजर है कि भी नहीं, उसे एस्ट्रोलॉजर मानते हैं। <coughs> जैसे अब एक बंदा कह रहा था, उसने बोला कि आप पहले हमको एक रुपये भेजिए, ठीक है, फिर वो अब पढ़ना चालू करेगा। जब उसने एक रुपये भेजा, फिर उसके बाद इनके पैसे कट गए। तो आप किसी को एस्ट्रोलॉजर कह के नहीं बोल सकते, आप पहले चेक कर लो कि वो astrology जानता भी है कि नहीं। ये चेक करने के लिए आपको astrology भी आनी चाहिए। तो बेसिक्स तो जानो आप कम से कम। और हमारे यहाँ होने का मतलब ही यही है कि हम आपको ये चीज़ें समझा सकें। आप समझ गए तो फिर किसी से भी पूछिए, है ना, किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से जाइए पूछिए, तब आप उसको पैसे दो तो समझ में आता है, है ना। बेइज्जती करने के ज़िम्मेदार तो फिर वही लोग हो गए जो पैसे दे रहे हैं, ठीक है।
फर्स्ट हाउस में बारह नंबर लिखा है लिखा है जो गुरु गुरु जी का है, ठीक है, शुक्र सॉरी गुरु बृहस्पति का, और ये बहुत अच्छे कंडीशन में है आपके चार्ट में, ठीक है। तो इनका स्टोन पहनिए, ठीक है, इनकी पूजा पाठ करिए, ये चीज़ों को चेंज करेंगे, ठीक है। चलिए आपको नक्षत्र के बारे में एक चीज़ और बता दें, आप चेक करिएगा आपके नक्षत्र कौन से नक्षत्र में है गुरुदेव, ठीक है, ये चेक करिएगा। और चंद्रमा किस नक्षत्र में है ये भी चेक करिएगा। और जिस भी नक्षत्र में चंद्रमा होंगे उनसे ट्वेंटी सेवेंथ नक्षत्र बताइए हमें कि कौन से नक्षत्र हैं ट्वेंटी सेवेंथ। उस नक्षत्र का जो भी सिंबल होगा वो हमें बताइए, ठीक है, ये बताइए, फिर हम आपको कुछ चीज़ें और बताएंगे आपके चार्ट के बारे में, कमेंट करके ही हमें बताइएगा। ये हर कोई करे जिसके भी नक्षत्र का मालूम हो चंद्रमा किस नक्षत्र में है वो हमको बताएं, और उससे ट्वेंटी सेवेंथ नक्षत्र बताएं। जैसे नाइन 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 नक्षत्र के सीरीज़ बनाए जाते हैं जो टोटल ट्वेंटी सेवन होते हैं, ठीक है। ट्वेंटी सेवन हुए, मान लीजिए नौ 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 रखे हैं, तो मान लीजिए आपके ऊपर से चौथे नंबर पे आ रहे हैं, तो यहाँ से काउंट करना चालू करेंगे, ठीक है, ऐसे। और ट्वेंटी सेवेंथ यहाँ जाके मान लो फिर कोई आ रहा है तो हमें उसका नाम बताएंगे आप, ठीक है, वो हम आपको उस नक्षत्र के बारे में फिर आपसे रिलेटेड चीज़ें बताएंगे, ठीक है। ये सिर्फ नक्षत्र के लिए है आज के कोर्स में, ठीक है। अब इसमें देखिए आप कि गुरु जी हैं, ये बहुत अच्छा चार्ट बन गया है क्योंकि गुरु की कंडीशन अच्छी है, लेकिन गुरु का आपको यूज़ करने आना चाहिए, ठीक है। इनका पूजा पाठ करिए, इनको खुश करिए, चीज़ें ठीक होंगी। अब इस घर में आते हैं जहाँ पे खुद मंगल जी बैठे हैं। बात करना आपको समझना है कि आपको बात ठीक से करना है, क्योंकि मंगल है या गर्मी डालते हैं, बात में आपके झगड़े दिखेंगे, ठीक है। इसके अलावा आप देखिए इसको कोई और देख रहा है कि नहीं, सातवां आठवां नौवां पाँचवा नहीं, यानी सिर्फ मंगल का इफेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो इस चीज़ को सही करने की कोशिश करिए, इस वजह से आपके फैमिली में भी अनबन होती रहेगी, छोटा मोटा अनबन होता रहेगा। बात बात करें उच्च चंद्रमा को, तो ये यहाँ पे आपको ये जगह है जो वीरता का है, यहाँ पे कोई राहु, शनि भी, सूर्य, ये सब बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं, ठीक है। चंद्रमा यहाँ बहुत अच्छा रिजल्ट देने के लिए नहीं है, लेकिन उच्च का चंद्रमा है, ठीक है, तो अभी गनीमत है, प्लस राहु का दृष्टि भी है, ठीक है, तो ये आपको हेल्प करेंगे, अच्छा है, ठीक है। आपकी छोटी बहन है क्या, ये हमें बताइए, अगर होगी तो बहुत अच्छी बात है, वो भी बहुत अच्छी होंगी। एक दो तीन चार, तीन नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आपकी मम्मी का हैप्पीनेस, खुशियों का इसको बोला जाता है, ठीक है।
अब इस, इस केस में जरा चेक करते हैं इसको, शनि की दृष्टि देखिए, जब किसी के भी चार्ट में कोई बहुत सारे प्लेनेट किसी एक ही जगह पे आ जाए तो ये डिसबैलेंस्ड होती है चार्ट। क्या है कि ये ब्रह्मांड है और प्लस ये आपकी लाइफ के सारे पार्ट हैं, आपकी लाइफ के ही तो डिफरेंट पार्ट है। तो अगर किसी के में ये बहुत ज़्यादा प्लेनेट यहाँ वहाँ बैठे हैं ना, तो उनकी चार्ट उन पे बहुत ज़्यादा काम करती है, आप देखना कभी, ठीक है, बहुत ज़्यादा काम करेगी। और जब किसी एक साइड में खिसक जाते हैं मान लो सारे प्लेनेट, तो बस वो एरिया बहुत हाइपर एक्टिव हो जाता है। चलिए तीन नंबर है ये, और ये आपका पेट ही है, ठीक है। अब ये तीन नंबर है मतलब बुध की राशि है, और बुध की दो राशि है, दोनों अच्छे घर मिले इनको, और बुध आके बैठ गए हैं रोग भाव में, ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। और ये गुरु भी आपके उच्च के हैं, दिख रहे, बहुत ज़बरदस्त कुंडली हो गई है। आपको रेमेडी काम भी करेगा, मालूम है, आप रेमेडीज़ करते हो अगर उपाय तो आपको ज़्यादा काम करेगा। बहुत लोग होते हैं जिन पे रेमेडीज़ काम नहीं करते, आप पे रेमेडीज़ काम करेंगे। तो ये आपकी मम्मी का है, आपकी खुशियों का है, आपकी प्रॉपर्टी का है। यहाँ पे शनि देख रहे हैं, इस प्रॉपर्टी में क्या कार्य देंगे, क्या फ़ायदा देंगे कि आपको पैतृक संपत्ति मिलने के चांस बन जाते हैं, ज़मीन, ठीक है। फिर उसके अलावा यहाँ पे और किसी की दृष्टि है कि नहीं? नहीं है, हाँ नहीं है, ठीक है, ठीक है। अब खुशियों की बात करें तो संघर्ष डाल रहे हैं, खुशियों में आपको खुशी नहीं मिल पा रही जितनी मिलनी चाहिए थी, ठीक है, क्यों? क्योंकि शनि की दृष्टि है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा मम्मी की, आपके मम्मी की बात करें, तीन नंबर बताता है सीधी हैं, ठीक है, मैनिपुलेट जल्दी हो जाती हैं। दूसरा, शनि की दृष्टि होने की वजह से मुंह पे बोलती हैं, ठीक है, ये हो गया। पांचवी, पांचवें घर के बारे में बता दें, गुरु और केतु होना यहाँ बहुत बेहतरीन है, उच्च के गुरु तो और भी ज़बरदस्त है, ठीक है, बहुत अच्छी बात हो गई यहाँ पे। ये इस केस में क्या होता है कि नॉलेज बहुत ज़्यादा पसंद आता है ऐसे लोगों को, नॉलेज चाहिए इनको बस, इनको खाने की जगह पे नॉलेज दे दो, सोने की जगह पे नॉलेज दे दो, ये लोग नॉलेज बहुत पसंद करते हैं, ठीक है। शुक्र का यहाँ होना क्या, क्या बता रहा है, आपकी लाइफ में अपोजिट जेंडर ज़्यादा आएंगे, ठीक है, चंद्रमा की राशि भी है, ठीक है, तो आपके में अपोजिट जेंडर ज़्यादा आएंगे। अगर लड़का है तो लड़की, लड़की है तो लड़का, ठीक है, आपका पता नहीं चल पा रहा है आपके नाम की वजह से, तो ठीक है, ये आप देखें, ये होगा ही होगा आपकी लाइफ में, ठीक है। सूर्य क्या करेंगे यहाँ पे, सूर्य आपके फर्स्ट चाइल्ड में प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, पढ़ाई में फ़ायदा करेंगे, ये भी पढ़ाई में फ़ायदा करेंगे, पढ़ने में आप बचपन से ही अच्छे हो जाएंगे, ठीक है।
मंगल की दृष्टि आ गई। मंगल क्या करेंगे? मंगल बीच में आपका मन हटाएंगे पढ़ाई से। ये इनको खेल कूद बहुत पसंद है, नोटी हैं ये, ठीक है। आपके भाग्य पे भी देख रहे हैं आठवीं दृष्टि, अच्छी बात है ये भी, आपको रिजल्ट आ जाएगा, परेशान ना हो, ठीक है। ये आपका इस घर का रिजल्ट बता दिया हमने। छठे घर में आ रहे हैं, छठे घर में पांचवा यानी सूर्य की राशि है, बुध के साथ है, और सूर्य आपके पेट वाले घर में रोग भाव है, दोनों का कनेक्शन बना रहा है, पेट की दिक्कत बता रहा है। अब इस देख ही ले देख ही ले रहे हैं आप, ठीक है। उसके अलावा बुध बैठे हुए हैं, ठीक है। आपको व्यय से भी बचना है, डेली व्यय से भी बचना है, डेली व्यय यहाँ से देखते हैं, ठीक है। उसके लिए ये चेक करते रहना होता है आपको। बुध के साथ एक और दिक्कत है, ये आपको जितनी भी तंत्रिका तंत्र होती हैं बॉडी में उनके कारक होते हैं, तो इससे रिलेटेड प्रॉब्लम से भी आपको बचना है। लेकिन ये छोटी बीमारी है, इससे बहुत घबराइएगा नहीं, घबराए इससे जाता है, ठीक है। ये बड़ी बहुत बड़ी बीमारी होती है, ठीक है। इस शत्रु का भी घर होता है, बट ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा, सब निकल जाएगा। अब यहाँ से देखिए, राहु की दृष्टि है, शनि की दृष्टि है दसवीं, और राहु की नौवीं। उसके अलावा कोई और देख रहा है? नहीं देख रहा। ये आपकी मैरिड लाइफ का घर है। अगर आप 25 साल में शादी नहीं कर रहे हो तो आपकी शादी लंबा खींचेंगे शनि, ठीक है। राहु क्या करेंगे, शादी ठीक चलने नहीं देते, ठीक है। बेसिकली यही कारक होते हैं बिछड़ाव के, अलग करने के, ठीक है। तो इस पे आप ध्यान देंगे। छः नंबर कन्या राशि है, यानी आपकी वाइफ अच्छी है, ठीक है, आपकी वाइफ वाइफ अच्छी है। शनि और राहु की वजह से थोड़ी दिक्कत क्रिएट हो रही है, ये डिले भी कर रहे हैं, ठीक है। राहु झगड़ा क्रिएट करवा रहे हैं, ठीक है, ये मुफट बना रहे हैं, तो ये सारी चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान देंगे आप। चलिए मान लीजिए ये तो नक्षत्र आप navmash से भी देख सकते हो। navmash में जो जहाँ है वहाँ कर लीजिए जैसे पहले था, ठीक है। अब राशि तुल्य नहीं बनाना है, ठीक है। जब सिंपल नॉर्मल कर लेंगे तो इसमें जो दिख रहा है ये आपकी मैरिड लाइफ के बारे में बता रहा है, ठीक है। मंगल यहाँ का मतलब ही होता है गर्मी, झगड़ा, ठीक है। राहु मंगल ये सब चीज़ें यहाँ पे यही रिप्रेजेंट करते हैं। ये सुखभाव है, सुखभाव में शीतलता होनी चाहिए, तो ये गर्मी दिखा रहे हैं यहाँ पे भी, ठीक है। लेकिन क्योंकि शुक्र देख रहे हैं या नीच के शुक्र हो गए हैं, बट क्योंकि थोड़ा ये मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं इस जगह को, ठीक है।
लाभ भाव में फ़ायदा, खुशी, ये भी एक तरीके से देखा जाता है। लाभ ही तो हो, होना चाहिए ना भाई शादी के। यहाँ पे भी केतु आ गए हैं, थोड़ा दिक्कत दिखा रहा है आपके मैरिड लाइफ में, दिक्कत दिखा रहा है। गज केसरी एक ये बहुत अच्छा योग बना है आपका, ठीक है, भाग्य भाव है। तो यानी कुल मिला के आपको आपकी मैरिड लाइफ पे ध्यान देना है, ठीक है। ये थोड़े खतरे में दिख रही है राहु और शनि की वजह से, ठीक है। अब हम इस घर की बात करेंगे। शुक्र का रास, शुक्र का घर है, यहाँ कौन कौन देख रहे हैं? मंगल देख रहे हैं, खून से रिलेटेड प्रॉब्लम, ठीक है। एक दो तीन चार, और कोई नहीं देख रहा, ठीक है, कोई नहीं देख रहा। तो यानी कि आपको थोड़ा बचना है इससे। मंगल के मंगल की को एक, हाँ, मंगल का स्टोन नहीं पहनिएगा फिर इस केस में, ठीक है। इस जगह को एक्टिव कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं भाग्य भाव में। भाग्य भाव में आठ नंबर लिखा हुआ है जो कि मंगल का है और मंगल धन भाव में बैठे हुए हैं, ठीक है। तो ये कनेक्शन तो वेरी गुड है, ठीक है। ये अपने ही घर में भी हैं, देख भी अपने घर को रहे हैं, तो भाग्य के लिए भी अच्छे हैं, मास्टर्स के लिए अच्छे हैं, आगे पढ़ाई भी कर सकते हैं आप, ठीक है। क्योंकि गुरु की पांचवी दृष्टि भी है, गुरु केतु की, तो आप मास्टर्स कर सकते हो, ये हेल्प करेंगे आपको। प्राइम चीज़ें जो आपको कंट्रोल करनी है, आपके गुस्सा को कंट्रोल करनी है, मंगल आपके वाणी को कंट्रोल करनी है, क्योंकि ये गलत चीज़ें बुलवाता है, एग्रेसिव बातें करवाता है, ठीक है। पहली चीज़ इसको सही करेंगे हम। दूसरी चीज़, राहु और शनि का उपाय कर लेंगे ये मैरिड लाइफ को ठीक करने के लिए, ठीक है। और गुरु का आप कोई भी स्टोन पहन लीजिए, ठीक है, गुरु का ये आपको फ़ायदा करेगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हो गई हैं आपके लिए। ये पिता का घर होता है, पिता के घर में शनि बैठा है, आपके पापा ही आपको सबसे ज़्यादा बोलते होंगे, ठीक है। सही गलत बताने की जिम्मेदारी ये ले लेते हैं लोग, ठीक है, क्योंकि शनि है यहाँ पे, जिम्मेदार होते हैं लोग, ठीक है। अब ये भा ये है आपका कहाँ से पैसा है, कैसे आ रहा है, ठीक है, फ़ायदा लाभ यहीं से देखते हैं। राहु बैठा है, ये कंटिन्यूटी नहीं आने देता है, ठीक है, कंटिन्यूटी नहीं आने देता है, up down up down up down कर देते हैं लाभ में, ठीक है, कंटिन्यू लाभ लाभ नहीं ले पा रहे आप, ठीक है। यहाँ गुरु सूर्य केतु शुक्र ये सब का दृष्टि भी है, तो खैर इस जगह के लिए गुरु की दृष्टि बढ़िया है और होना भी चाहिए, ये इसकी पॉजिटिविटी को बढ़ाते हैं, तो आप लाइफ में कमा भी लेंगे पैसे, ठीक है, कमा भी लेंगे, स्टोर भी कर लेंगे, ठीक है। लेकिन बस अभी आपको गुरु पे फोकस कर देना है, गुरु आपको बढ़िया बना देंगे।
गुरु की नौवीं दृष्टि यहाँ पे है, सातवीं दृष्टि यहाँ पे है, पांचवीं दृष्टि यहाँ पे है, ठीक है। इन सब जगहों पे गुरु अपना अधिकार रखे रखते हैं, मतलब पॉजिटिविटी डालते हैं, ठीक है। ये घर है आपके बाहर जाने का, सेक्स का, प्लीज़र का, बैड प्लीज़र का, फिर आपके गुण रहस्यों का, ठीक है। यहाँ पे देखिए शनि की तीसरी दृष्टि है। ये भी बड़े इंटरेस्टिंग है कि गुरु को ये सब चीज़ें भी पसंद आती हैं, ठीक है। शनि को भी गुण रहस्य इनको भी बड़े पसंद आते हैं, नॉलेजेबल ये भी है, ठीक है। और अगर ये इनकी दृष्टि इनकी ही घर भी है तो आपको बाहर भी ले जा सकते हैं। हाँ, एक चीज़ और, क्योंकि ये कर्म भाव में बैठे हुए हैं तो अगर अपने बर्थ प्लेस से आप दूर जाते हैं और कोई बिजनेस कोई काम करते हैं तो आपको फ़ायदा भी होगा, ठीक है। ये शनि यहाँ से कनेक्शन बना के बता भी रहे हैं, ठीक है। <clears throat> ये आपको समझना है। ये आपका navmash चार्ट है, राशि तुल्य navmash, जो कि हमने आपको भी समझाया था, ठीक है। शनि को आप वहाँ पे सही करें और शनि को काम करें तो शनि आपके भाग्य भाव पे भी काम कर रहे हैं, ठीक है। ये एक काफ़ी ज़रूरी हो गया है कि इस चीज़ को आप देखें और समझें, ठीक है, वरना नुकसान करेंगे। सूर्य का यहाँ होना आपको थोड़ा सा आपके ईगो को बढ़ा देता है, ठीक है। आपका मंगल ऑलरेडी यहाँ पे बैठा हुआ था उसमें, और यहाँ पे सूर्य आ गए हैं। इस केस में थोड़ा सा आपको समझदारी से काम करना है। देखो अब राहु आके बैठा है, ठीक है। तो कुल मिला के आपको इन इस चीज़ों को समझने की कोशिश करना है। और ये मंगल यहाँ होना बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, ठीक है। शुक्र नीच के होके बैठे हैं, इसकी बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है। शुक्र नीच के नहीं होने चाहिए। लग्न में शुक्र नीच के नहीं है, navmash में शुक्र नीच के हैं, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इस केस में क्या होता है, आपके आपके शुक्र का असर लग्न में कम हो जाएगा, यहाँ पे शुक्र का असर ही कम हो जाएगा, ठीक है। ये navmash जब भी आप देखोगे तो यहाँ जो भी चीज़ें होंगी वो आपके लगन पे इफ़ेक्ट डालती हैं, अच्छा बुरा दोनों, लेकिन लग्न ही प्रियोरिटी होती है, ठीक है। हमेशा लग्न ही सबसे बेहतरीन होता है, सबसे ज़्यादा सही होता है। navmash उसका डिटेल है, उसका हेल्प है, ठीक है। यहाँ आ गया। अब हम आपको बता दे रहे हैं gochar. gochar में हमने बताया था आपको, कमेंट करके हमें बताएंगे आप लोग समझ रहे हैं कि नहीं, ठीक है। gochar में आप लोग को पहले ही बताया है क्या क्या ध्यान देने वाली चीज़ होती है। कि पहली चीज़ तो बहुत अच्छी बात है, आपका जुपिटर सेट सन यही बैठा हुआ है। इस समय तो आप खूब नॉलेज पाओगे, नॉलेज खोज खोज के लोगे यहाँ वहाँ से, ठीक है। शनि का यहाँ होना अभी आपको कहीं घूमने को लेके जाएगा, कहीं बाहर घुमाएगा, ठीक है।
ये यहाँ ढाई साल रहते हैं। जुपिटर यहाँ पे एक साल रहते हैं, सन यहाँ एक महीने रहते हैं, यहाँ से सन फिर यहाँ चले जाएंगे, ठीक है। राहु यहाँ बैठा हुआ है, मरकरी बैठा है, ये तो बहुत अच्छी बात है। राहु यहाँ बैठा है, ये फिर अभी आपके बताया हमने, भाषा पे कंट्रोल करिए आप, ठीक है। वीनस स्वगृही है, बैठा है यहाँ पे, ये बहन का घर होता है और आपके भाई बहन का घर होता है और प्लस आपके वीरता का घर होता है। अभी ये ठीक है, ठीक है। शुक्र भी वीर हैं, ठीक है, शुक्र भी वीर हैं। इस समय आप बड़-, बेटर फील करेंगे, ठीक है। बाहर निकलिए, बाहर निकलिए, आपके अच्छा काम करने का टाइम आ गया है, ठीक है। जुपिटर का टाइम भी चल रहा है, आप जुपिटर के टाइम का यूज भी करेंगे और बाहर निकलिए कहीं, ठीक है। ये घर आपके खुशियों का घर है। अभी खुशियों में आपको दिक्कत दिख रही होगी, मंगल बहुत क्योंकि, अ, इस मामले में बेहतरीन नहीं है, बट हाँ प्रॉपर्टी के लिए अच्छे होते हैं। इस बीच आपको प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ मिल जाएगा मौका। बारह डिग्री में लंबा आधे आए हैं, अभी आधे रहेंगे, यानी एक महीने करीबन यहाँ रहेंगे अभी, ठीक है। अब यहाँ से देख लीजिए राहु, राहु की पांच दृष्टि होती है, ठीक है, और नौ, पाँच सात नौ, ये हो गई। पाँच सात नौ में राहु की दृष्टि चेक करते हैं। अब ये है आपके रोग भाव की, रोग भाव को इस समय इन्होंने बढ़ा दिया, ठीक है। ये है ज़्यादा ही परेशानी की, उस पर भी ध्यान दे रहे हैं। यहाँ पे केतु भी है, केतु का यहाँ होने का मतलब ऑपरेशन करवा सकता है आपका, ठीक है, ठीक है। और ये आपका बिजनेस, बिजनेस में भी आपको प्रभाव इस समय क्लियरली दिख रहा होगा, दिक्कत दिख रही होगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको बता रहा है केतु, ठीक है। अब केतु की, अ, राहु बता रहा था, अब केतु की देख लेते हैं। इस जगह पे केतु को देखने से म-, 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 मंगल का इफेक्ट कम कर देंगे, ये प्रॉपर्टी लाने वाली, ठीक है। लेकिन मेहनत करिए, कुछ फ-, फल तो लेके ही जाइए आप मंगल से यहाँ पे, ठीक है। दूसरा, आपको आपकी मम्मी से खुशियों से कमी फील होगी केतु की दृष्टि की वजह से, ठीक है, किसी वजह से ये हो गया। <clears throat> तो ये gochar में हम लोग पहले क्या देखा, शनि देखा, राहु देखा, केतु देखा, ठीक है, वीनस, मार्स और जुपिटर। बेसिकली यही देखा भी जाता है। चंद्रमा को यहाँ पे ऐसे नहीं चेक किया जाता है, ठीक है, क्योंकि हर ढाई दिन में बदलते हैं, ठीक है। कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछिए और सब्सक्राइब करें, लोगों से करवाएं, क्योंकि बहुत सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं, लोग देख रहे हैं और चले जा रहे हैं, अपना काम करवा रहे हैं। ऐसे ना करें, थोड़ा सपोर्ट की ज़रूरत है, सपोर्ट करें। Thank you.